सरुका बांदी पोरा में आतंकियों ने बिहार के मुहमद अम्रेश कुमारी गोड़ी दिल्ली उत्तरप्रदेश समेट अन्राजों में बारिश का दौर शुरू होने के आसार राजस्थान और मद्रप्रदेश में अलड़ टी-ट्वेंटी विशुकप में भारत को चोट पहुचाने वाला पाकिस्तानी गेनबाज चोटेल शाहिद अफ्रीदी कप्तान बाबर ने जताई वापसी क्यूमी नमस्कार मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का विश्वस्निया चैनल प्राइम टीवी चलिए रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ बड़ी खबरों की ओर अलिगड में थाना बनना देवी चेत्र मसूदाबाद रोडवेस बस स्टैंड में रक्षा बंधन त्योहार के चलते बहनों को अपने भाईयों को राखी बानने के लिए घंटों तक रोडवेस बसों का इंतजार करना पड़ा वहीं जानकारी के मुताबिक रक्षा बंधन परवपर प्रिशासन की तरफ से सौगात में 30 रोडवेस बसे भी लगाई गई थी लेकिन भीड़ जादा होने की वज़े से परिशानी का सामना लोगों को करना पड़ा इसके साथ ही जिला कारागार में बंध भाईयों को भी बहनों ने राकी बांदी जिसके बाद से ही कारागार में बंध भाईयों के चैरों पर खुशी देखने को मिली सब्सक्राइब बंध भाईयों के लिए बहनों के लिए तो और एया में रक्षव बंधन के मौके पर मिठाई की दुकाने सजी हुई है मिठाई या दुकानों पर महिलाओं ने जम कर खरिदारी की और भाईयों के लिए राखी भी महिलाएं खरी दिती हुई नजर आई तेवहार के मदे नजर प्रिशासन भी अलर्ट मोड पर एक्टिव दिख रहा है हर तरफ विवस्थाई पूरी तरह से चाक चौबर नजर आ रही है हम लोगों ने पिछले दस तिनों से हम लोगी सभ्यान में थे और लोगों को बहुत ज़्यादा जगरुक किया गया है दो तरीकों से एक तो हम अपने व्यापारी को भी जगरुक किये हैं कि रंग का कम से कम इस्तेमाल करें वर्क आप देख रहे होंगे कि कहीं भी खराब वर्क आपको जल्दी से नहीं मिलेगा कहीं पर इकका दुक्ता कर कोई लगाई मिलता है तो उस पर कारवाई करते हैं तो लेकर के तो मिठाई में सुचिता बनी रहे इसकी हम लोग पोशिश लगातार करना है पिछले पूरे कि मिधाई बनती है कोई मिलावट वाला काम नहीं है और विक्तरी रच्छा बन्दन की अपकी बार अलकी चल लगी है दो दिन के तिवार के चक्तर में सोन भदर में आजादी के अमरित महुत्सव को सफल बनाने के लिए क्रॉस कंट्री दोड का आयोजन किया गया ये रेस पिपरी हनुमान मंदर से होकर पिपरी चोराहा पर जाकर खत्म हुई वह इस रेस में 500 बच्चों ने हिस्सा लिया जिसमें 17 बच्चों को पिपरी नगर पंचायत अध्यक्ष दिगविज़ सिंग ने सम्मानित किया जबकिस कारिक्रम के दौरान पिपरी नगर पंचायत अधिशासी अधिकारी भी मौझूद रहे गोंडा में प्रजापती ब्रह्मा कुमारी श्रीविश विद्याले जानकी नगर में लड़कियों ने स्पी आकाश्त उमर को राकी बांदी राकी बांदते हुए बेटियों को सुरक्षा का एहसास भी दिलाए गया वहीं स्पी ने भी शान्ती एवं सुरक्षा विवस्था बनाए रखने का भरोसा दिलाए है और सभी बेहनों को जीवन भर खुश रहने की शुपकामनाई भी दी गई है तो आप तस्वीरों में भी साफ तोर पर देख सकते हैं कि किस तरह से जनपत की बेहने हैं जो जनपत की बेटियां हैं उन्होंने स्पी के कलाईयों पर राकी बांदी है शाजहापुर में लॉयन्स इंटरनेशनल के विश्व व्यापी डियाबिटीस जागरुकता भियान के अंतरगत इस साल वी केर वी सर्व के माध्यम से डियाबिटीस के ऑनलाइन प्रोग्राम को लॉयन्स क्लब शापुर शक्ती की महिला सदस्यो द्वारा समाज को किया गया है जबकि मरीजों की जाच डॉक्टर अंकीता गुपता द्वारा उनकी क्लीनिक पर की गई वही क्लब की सर्चिव लॉयन अमन बग्गा ने बताया कि साल 2020 से 2022 तक लॉयन्स इंटरनेशनल 43 देशों में फैले 83 लॉयन्स डिस्ट्रिक में फैल चुका है जिससे कई मरीजों को लाब मिला है यह हमारे डाक्टर अंकीत गुपता क्लीनिक आफ आयर वेदा में लाइंस कलब शक्ति दोहरा निशल्क मदुमे की जाच और बिलड प्रेशर की जाच क्या कैम्प लगा जा रहा है जिसमें जो में में रोड पर कैम्प लगा रहे हैं जो हमारे जो अभी आद आपके जो रोड के जिनको दिशित नहीं बन पाती ज 52 सगरा ये शुगर चि année बीमारी आज के दर में बहुत ज़्यादा अधिक-ोगों में फैल रही है और जिस तरीके से हर जंता इस तरीके को अपनी नहीं जागे और नहीं कर पाता है अपने भागदोर की जिंदगी में तो ये कैम्प को देखते हुए काफी लोग हम देख रहे हैं जैसा कि इस तरफ के बहुत से लोग आ रहे हैं और अपनी जांच शुगर की करवा रहे हैं कम से कम अभी तक 2-500 लोगों की जांच हो चुकी और आगे भी चलती रही और जे शक्ती कलब हमेशा की तरह इस तरीके का सेवा कारे करता रहेगा जिससे की लोग अपनी सेयत के लिए जाग रुक रहे हैं आज की शुगर की बिमारीयों और बीपी की बिमारी को देखते हुए धन्यवाद। आज़ादी के अम्रत मोस्तों को पुलिस माने देशक मोदे के निर्देशा नुसार संपूर्ण पुलिस विभाग में विविन्न कारेक्रम पाविद किये गए हैं कल साफ सफाई बैंड का दुन वादन जंडा रोहन घर घर तिरंगा ये कारेक्रम संपन कराए गए हैं आज ये पहला कारेक्रम है जिसमें पुलिस कर्मियों का हाफ मेरेथन है गोंडा में होम गाडो और पियाडी के जवानों ने आजादी का 75 वर्ष गाट मनाया है अमरित महुत्सव पर हर घर तिरंगा अभियान को एतिहासिक बनाने के लिए एक सभा का आयोजन क्या गया प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री ने 75 वी वर्ष गाट पर अमरित महुत्सव का आगास किया है वहिस मौके पर SDM आकाश सिंग तैसीलदार पैगाम हैदर और ब्लॉक प्रमुक जगदेव चौधरी के साथ शियर्मैन प्रदीप कुमार गुपता भी मौजूद रहे चंदौली में शाहब गंज विकास खंड के अरजी कला प्राथमिक विद्याले पर प्रिंसिपल और सहाय का ध्यापक पिछले साथ साल से नियुक्त है लेकिन उनका आना जाना केवल महीने में एक दिन का होता है जिससे गुसाए ग्रामीडों ने खंड सिक्षा अधिकारी को बंधक बनाकर सिक्षकों को निलंबित करने की मांग उठाई है तो आप तस्वीरों में साफ तोर पर देख सकते हैं जहाँ एक तरफ सीम योग्या आदितनाद द्वारा जब उनके दूसरे कारिकाल के शुरुआत हुई थी तो ये कहा गया था कि वो महिलाओं की सुरक्षा और बच्चों की पढ़ाई को लेकर जागरुक रहेंगे जिसके लिए कई तरह की अभियान भी शुरू किये गए लेकिन चंदौली में उन सब ही अभियानों का पलीता लग रहा है क्योंकि वहाँ पर सिक्षा विवस्था पूरी तरह से चर्मराई हुई है और कई महीनों से वहाँ पर स्कूल भी बंद पड़ा हुआ है कि अभिया कि प्रात्मी जाले एरजी कला है यहां दलित और बैकोवर्ट के ज्यादा तर गरीब तप्के के बचे इस जी जाले में पुखते हैं यहां चंद सेखर सिंग हेड मास्टर है करीब इनकी साथ सा नियुक्तियां हो गई लेकिन कई वर्सों से यहां कभी तो एक मह मेंना दो महिना पर आ जाते थे फिर कुछ दीन के बाद 26 जनौरिय और 15 अगरस अपना चिस किये थी यहां का जो है यहां का जो है यहां का जो माइस्टर जो चंद सेखर सिंग है बिगत लगातार साथ सालों से यहां इस तैनात हैं जबकि वो पहले एक महिने में एक बार आ पर आया गया था तदकाल खंड सिच्छा अधिकारी सहाग कर्म्ज को मैंने मौके पे जाके उसकी जाज़ परताल के लिए भेजा जब वो मौके पे गया तो ग्रामीड वहां उपस्तित थे उनके द्वरा पताया गया कि उपस्तिती पंजिका उसका नेच्छड किया गया त 18-7 से वो सिच्छक अंपस्ति चला है वेटे पीयों की खड सिच्छा अधिकारी की आख्या बगा लिया और उनको दोनों सिच्छकों को मैंने पत्काल ने लंबित कर दिया है सोन भत्र में पुलिस सधिक्षक के नर्देशन में मादक पदार्थ के विरुदे कभियान चलाए गया जिसके तहट सोजी टीम और थाना चोपन पुलिस ने मुकबीर की सूचना पर कार सवार दो गांजा तसकरों को गिरफतार किया है पुलिस ने इस दौरान उनके कबजे से बोरे में 45 किलो गांजा भी बरामत किया जिसके कीमत लगबग 5 लाक रुपे की बताई जा रही है मेरे द्वारा भी निर्देशित किया गया था कि ऐसे लोगों को पकड़ना है जो मादक पदार्थों की सप्लाई इस डिस्टिक में कर रहे हैं आज इसी करम में 45 किलो गराम गांजा पुलिस ने पकड़ा है चोपन पुलिस ने चेकिंग के दोरान और एक स्यूवी गाड़ी भी पुलिस ने बरामत की है इसमें दो लोगों की पुलिस ने गिरफतारी की है दोनों लोग बलिया के रहने वाले हैं गाजेबाद के लोनी थाना में च्रॉनिका सिटी छेतर के मनीश पार के लाके में घर में बुजूर्ग का शव संदिग्द परिस्थितियों में मिला है जानकारी के मताबिक शव कई दिन पुराना बताय जा रहा है और सड़ी गली हालत में मिला है फिलहार पुलस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज़ दिया है साथ ही आगे की मामले की जाँच परताल में भी जुट गई है कि मामला पुछने जी बंद कमरा था और इसी वो जानकारी नहीं थी आज बदू आने लगा थे लोग को पता चला इस संदर में लोग क्या नाम था उनका इनका नाम अकले सर्फ परसाथ था अच्छा और वो यहार के जहानवा डिस्टिक मुर गाउं गाउं से बिलां करते अच्छा कि आपने परिवार के साथ में रहते हैं हैं कि इतने दिनों से वत्यांद के नाम क्या है लिए अकलिस नाम मैं अच्छा कितनी उम्र हותा इनकी तो क्या हुआ है इसा उनकी उत्विटार्बर ऑंस अच्छा तो क्या कंडिशन ने उसके सब की समय? अलिगड में थाना कौरसी छेतर में नगला पटवारी पहासू रोड पर शमशाद मार्केट में यूफ्ती के साथ दो बाइक सवार बदमाशों ने लूट पार्ट की घटना को अंजाम दिया जिसकी शुकायत पुलिस से भी की गई फिलाल पुलिस मामले की जाच परताल में जुट गई है वही मौके पर मौझूद पुलिस अब सभी दुकानों की CCTV फोटेज भी खंगालने में जुटी होई है मैं बहुत से पैर्डो लुबाने गया था तो थोड़ा तो फुला हुआ था तो अचारा एक से एग्टम पर्स चीनके दो व्यक्ति भागे उसके दीछे स्कूटी ले लडगी बागे तो पर्स किसका चीना था लडगी अधि रगी थी उसका पर्स याय था उनने पीशा करा बदाईयों में एक तेज रफता ट्रक ने बाइक सवार को रौन दिया जिससे युवक की मौके पर ही मौत हो गई जिससे गुसे में लोगों ने रोट जाम कर दिया फिल्हाल मौके पर पहुचे पुलिस ने जाम खुलवा कर शफ को कबजे मिले कर पोस्ट मौटम के लिए भेच दिया है साथ ही मामले की जाँच परताल में भी पुलिस पूरी तरह से जुट गई है तो इसमें आपने तैरील दी है फिल्हाल हमारे इस बुलिटन में इतना ही देश और प्रदेश की तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहिए प्रदेश का विश्वसनिया चैनल प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी